सहयोगी हिमांशु मिश्रा जो लगातार संसद में चल रही गतिविधि पर नजर रखे, वो भी हमारे साथ लाइव आ गए हैं और संजय शर्मा वो भी हमारे साथ इस समय लाइव आ गए हैं। तीनों अशोक सिंघल, सबसे पहले तो ये एक तरफ JayaBachchan, एक तरफ रवि किशन। अब हेमा मालिनी ने एक बीच की लाइन पकड़ी है, ना इधर ना उधर।
बिल्कुल रोहित, इसमें कोई दोराय नहीं है। हेमा मालिनी ने ये साफ तौर से कहा कि पूरी बॉलीवुड इंडस्ट्री को बदनाम नहीं किया जाना था, इस, ये इस बात को इससे इत्तेफाक रखती है। लेकिन कुछ एलिमेंट है जहां पे ड्रग सप्लाई की जाती है, उनको सफाई जरूरी है। हेमा मालिनी ने ये बात भी कही, लेकिन इन्होंने कहा कि रवि किशन ठीक है या JayaBachchan ठीक है, मैं इसमें नहीं जाना चाहती हूँ, मैं कोई जज नहीं हूँ। लेकिन उन्होंने ये जरूर कहा कि हमारे टाइम में ऐसा हमने कभी नहीं सुना, इतने बड़े बड़े नाम हुए, इतने वहां पे अच्छी फिल्में बनती हैं, म्यूजिक इतना अच्छा है, तो अगर ये सब होता तो काम ना कर पाते लोग। लेकिन हेमा मालिनी ने एक बात जरूर कही कि बॉलीवुड में अगर कुछ ऐसी चीजें हैं उनकी सफाई होनी चाहिए, इस बात से वो जरूर इत्तेफाक रखती हैं। लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा कि जो JayaBachchan ने रवि किशन को कहा कि जिस थाली में खाते हैं उसमें छेद नहीं करना चाहिए, या रवि किशन ने जो बात बोली, उन्होंने ये कहा जरूर कि बिल्कुल अगर ऐसी चीजें हैं तो वो उस पर एड्रेस करना बहुत जरूरी है। तो कहीं ना कहीं बीच का रास्ता चुना, ना JayaBachchan की फेवर में बोला ना रवि किशन की, लेकिन उन्होंने इस बात को जरूर आगे बढ़ाया कि अगर ऐसी चीजें हैं उनका, उनको खत्म करना चाहिए।
जी।
जी रोहित।
लेकिन हिमांशु मिश्रा, रवि किशन भी तो कह रहे हैं कि मैंने कब कहा कि पूरा बॉलीवुड ऐसा है, मैंने भी तो कुछ ही चीजों पर सवाल उठाए, जो गतिविधियां ऐसी हैं उनको रोकना किसकी जिम्मेदारी है।
देखिए बिल्कुल रवि किशन ने ये जरूर कहा था कि बॉलीवुड के अंदर जो है ड्रग सप्लाई होती है और उसको रोकना चाहिए, और उसको लेकर JayaBachchan ने जब सवाल उठाए और उसके बाद कल संजय राउत ने यह कह दिया जो लोग सवाल उठा रहे हैं उनका खुद का डोपिंग टेस्ट होना चाहिए, आ, उनके टेस्ट होने चाहिए। वो ये भी कह रहे हैं कि ड्रग्स का मामला अगर कहीं बाहर से आ रहा है, जो बात रवि किशन ने कही है, नेपाल, पाकिस्तान, अफगानिस्तान से आ रहा है या चीन से आ रहा है, तो उसको रोकने की जिम्मेदारी जो है वो केंद्र सरकार की है, केंद्र सरकार की एजेंसियों की है, एनसीबी की है। तो तमाम तरीके से जो है ये कह सकते हैं कि ड्रग्स को लेकर अब राजनीति शुरू हो गई है। सुशांत सिंह राजपूत का जो सुसाइड था जिसको लेकर सीबीआई की मांग थी, अब लड़ाई जो है सुशांत सिंह राजपूत से चलकर ड्रग्स पर आ गई और ये कह सकते हैं कि संसद से लेकर बॉलीवुड तक जो है वो ड्रग्स पर बढ़ गया है।
लेकिन एक बड़ा सवाल यह है संजय शर्मा के विपक्ष आरोप लगाने लगा है कि बॉलीवुड बचा हुआ था, अब सरकार वहां भी दखल देना चाहती है, इसलिए राजनीति का साया वहां भी दिखने लगा है। क्या यह बंटवारा पहले नहीं था बॉलीवुड में?
जी हाँ बिल्कुल, ये बंटवारा पहले भी था और अब तो लोगों ने थाली बांट ली है। कुछ लोगों ने थाली संभाली तो कुछ लोगों ने थाली को दी गाली, और कुछ लोगों ने कहा कि मेरी थाली अलग, तेरी थाली अलग, आपकी थाली अलग है जया जी, हमारी थाली अलग है, ये थाली हमने खुद बनाई है, सारे सामान खुद परोसे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि ड्रग सप्लाई और इन सारे गोरख धंधे के लिए कौन है जिम्मेदार? तो कहते हैं अपना अपना करो सुधार तभी मिटेगा भ्रष्टाचार। और ऐसे में सिर्फ एजेंसियों को ये कहना कि एजेंसियां जिम्मेदार हैं, केंद्र सरकार की एजेंसियां, राज्य सरकार की एजेंसियां, अपने अंदर झांक कर देखना पड़ेगा कि क्या है, क्योंकि बाबुल सुप्रियो ने कहा कि ये डिटॉक्सिफिकेशन है बॉलीवुड का। वहीं रवि किशन ने कहा कि अगर थाली में जहर हो तो उसमें छेद करना ही सही है। तो सबके अपने अपने विचार खुलकर आ रहे हैं। इसका फायदा भी बॉलीवुड को मिलना चाहिए, लेकिन मिलेगा कैसे? अगर लोग राजनीतिक रोटियां सेकते रहेंगे तो ये आग ठंडी पड़ जाएगी। और जाहिर है कि इसका जो मुख्य उद्देश्य है वो होना चाहिए, ना कि तू तू मैं मैं और तेरी थाली मेरी थाली होना चाहिए।
नमस्कार, मैं हूँ अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रहिए आज तक, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।